ही प्लांट रहोलिक्स, वेलकम बाक तो मैं चैनल, होप यौल दूइंग वेल, फ्रेंड्स इन दिस वीडियो, आप देख सकते हैं, कितने अच्छे से यह फ्लारिंग कर रहा है, तो फ्रेंड्स इस समय आप स्प्रिंग सीजन लग गया है, इंडिया में तो इस समय बहुत ही आप अभी देख सकते हो, कितने खुबसूरत और वाइबरेंट कलर के इसमें फ्लार्स खिले हुए हैं, बस एक काम आपको इस प्लांट में करना है, वो है पिंचिंग, वैसे फ्रेंड्स जो विंटर प्लानिंग प्लांट्स होता है, उसमें आपको पिंचिंग बहुत ज़ शिफ्ट कर दीजे, आप देखे, कितने नंबर्स में मेरे यां इसमें फ्लारिंग हो रही है, यह देख सकते हो आप फ्रेंड्स तो इसको आप जरूर सेफ करिएगा, इसको आप फेक मत दीजेगा, इसके बाद जो नेक्स आप देख रहो है, यह है बहुत ही ज़्यादा हा करेगा इवन नॉर्थ इंडिया में भी, अब इस समय फ्रेंड्स चूकी गर्मी जो है वो थोड़ी सी तेज हो गई है इधर, तो बस आप जब भी पानी डालिए तो मिस्टिंग भी जरूर कर दीजे इनकी लीव्स पर, यह फ्रेंड्स में पास को शेड है, तो इसकी बस आ और आप कर सकते हो, यह जैसे आप मेरा प्लांट देख रो, इसको फ्रेंड्स मेने शिफ्ट कर दिया, फोर इंचिस के पॉर्ट में, अगर आपके पास पॉर्ट की कमी हो रही है, आप समर फ्लारिंग प्लांट्स को ला रहे हो लगाने के लिए, तो आप इन फ्लारिंग प फ्लारिंग करते हैं, उसके बाद फ्रेंड्स इनके जो फ्लार्स होते हैं, वो इस्पेंट हो जाते हैं, यह भी फ्रेंड्स मेरा पुराना वीडियो है, तो अब मैंने इनका यह किया है, चूँकि यह फ्रेंड्स मेरे यह तो आउट्डोल लॉन में जमीन पे लगे हुए तो बस मैंने इनकी उपर से कटिंग करके इनको वैसे ही छोड़ दिया है, और जो फ्रेंड्स मेरे यह पौट में लगे थे क्राइजन्थमम के प्लांट्स, उनको भी फ्रेंड्स मैंने कटिंग करके छोटे-छोटे जो फोर इंचिस के पौट होते हैं, जो हमें नरसरी से प्लारी में मिल जाते हैं, उन ही में ही लगा दिया है, तो फ्रेंड्स काइजन्थमम को सेफ करना बहुत ही आसान होता है, आपके पास जो भी आप फ्लार खिला हुआ, देख के लाते हो, जैसी सीजन खतम हो, बस आप इनको कट करके, इवन इनकी आप कटिंग भी लगा दो जीजे छोटे पॉट से इनको बड़े पॉट में लगा देंगे, तो फ्रेंड्स ये अपने सीजन में, जो विन्टर सीजन होता है, उसमें ये फ्लारिंग बहुत अच्छे से करते हैं, तो फ्रेंड्स ये मेरे को शेर्ट से जो की जादा तर वाइट ही निकले हैं, जो की बहुत ही अच्छा और खुबसूरत कलर देखने में लगता है, तो फ्रेंड्स इसको मैंने सभी को ही इनकी बस कटिंग करके इनको ऐसे ही छोड़ दिया है, और बाकी को जैसे कि मैंने आपको बताय है, वैसे ही मैंने पॉट में ही उनको 4-4 इंचे के छोड़ दिया, तो फ अभी को मैंने इस तरीके से कटिंग कर दिया है, तो आप भी कट करके उनको अभी भी चाहो तो बचा सकते हो, अगर आपके पास लगा हो बड़े पॉट में तो आप उसको छोटे पॉट में कर दीजे, नेक्स जो प्लांट आप देख रहे हैं, यह बहुत ही जादा हो नहीं होता, बस इसको में और कई बारी यह होता है, यह बारिश के टाइम पर खराब हो जाता है, तो उस समय आपको इसको थोड़ा सा बचा के रखना पड़ेगा नहीं, तो फ्रेंट यह नेक्स सीजन पर आपके पास बहुत ही आसानी से बचा रहता है, वो वीडियो सीजन के थे, इस समय समय जो आप फ्लारिंग देख रहे हो तो बहुत ही अच्छे से हो रही थी, और इस बार भी इसमें एक दो स्टिक्स में फ्लार साय थे, क्योंकि आपकी का जो मौसम था थोड़ा सा चेंज था इधर लखनो में भी और नॉर्थ इंडिया में ही मैं कह सक लखना होतो हो, मैंने तो कुछ को ऐसी छोड़ भी दिया तो उसमें भी प्लांट निकल आया था, अगर आपको सेफ साइड चाहिए कि आप इसको अलग से रखके फिर आप इनके जो ग्रोइंग पिरड में आप लगाईए तो वो भी आप काम कर सकते हो, तो इस सारीके सा आ और इसमें भी भी बर्ट वगेरा निकल नहीं, करना आपको यह है कि अब जब थोड़ी और तेज धूप पढ़ने लगें, जैसे कि अभी मैंने इसे जहां पर रखा अपने यहां टेरिस गार्डन में, मैंने ऐसे एरिया में इसको रखा हो, जहां पर से मौनिंग की सनलाइ होने लगें, आप इसकी लोकेशन को शिफ्ट कर दीजे, थोड़े से शेड़ी एरिया में इसको रखिए, जहां पर इसको बस एक दो घंटे की भी मौनिंग सनलाइट मिल जाएगी, तो भी फ्रेंट वहां पर सर्वाइफ कर जाएगा, जब बहुत तेज गर्मी पढ़ती ह इसके बार नेक्स जो आप प्लांट देख रहे हैं, यह है फ्रेंट्स कैलन कोई का, यह तो फ्रेंट्स आपके पास बच ही जाएगा, यह तो मैंने अपने टेरिस गार्टन में भी रखा हुआ, तो भी यह प्लांट बच गया, यह जो आप प्लांट्स देख रहे हैं, यह म के पास कई सारे shades आपको मिल जाते हैं जैसे कि friends आप ये red and orange आपने देखा भी अभी ये देखे friends ये मैंने इस बार खरीदा है ये है yellow color का तो friends आप मैंने इनकी तो location को change कर दिया है मैंने इनको ठाके थोड़ा सा ऐसे area में रख दिया है बस जहांपे इनको morning की दो तीन घंटे की sunlight मिल जाती है वो बहुत है उसके बात friends shade थोड़ा सा पड़ता है तो गहां पर ये बहुत ही अच्छे से grow कर रहा है next जो plant आप देख रहा है friends ये है poinsettia का friends ये तो मैंने इसका जब मैंने वीडियो बनाया था तब ही आपको बताया था इसको friends मैं अपने terrace garden म में ही रखोंगी चट पे ही क्योंकि friends एक जो मेरे पास plant से जो मैंने सबसे पहले लिया था उसको मैंने अपने indoor garden में shift कर दिया था तो वहां पर प्लांट खराब हो गया था लेकिन जब मैं ये वाला प्लांट लेका ही मैं दो प्लांट लेका ही तो दोनों को ही friends मैंने अपन location में रखा था जहां पे इसको morning की sunlight मिल जाती थी चार से पांच गंटे की उसके बाद वहां पे shared आने लगता था तो friends वहां पे ये survive हो गया आप पता नहीं अब इतनी मे वाली जो गर्मी होती में जून में भी ये बहुत ही अच्छे से वरकाउट के है प्लांट काफी healthy था तो friends आप इसे भी बचा सकते हो और इसे बचाना तो friends बहुत ही जादा आसान होता है आप इसकी चोटी सी cutting लगा दो या फिर friends आप इसके जो flowers होते हैं जब सूख जाते हैं उनको जैस friends आप soil में भी दबा देंगे तो friends ये plant आपके पास next season तक के लिए भी बचा रहेगा बहुत ही अच्छे से ये plant मेरे यहां इस बार इसमें heavy flowering होई थी तो friends आप इसे भी चाहो तो अपने यहां गर्मी के season में भी बचा सकते हो तो जो ये जो plants है friends ये भी आपके चल जाएंगा ऐसा नहीं कि mother plant सूख जाएगा बस आप इसकी थोड़ी सी location को आप shift कर दीजे थो बस दुपहर वाली जो धूप होती उससे बचा लीजे तो ये plant आपके यहां grow बहुत अच्छे से करेगा और अगर friends इसका mother plant सूख जाता तो just इसके जो सूख ही flowers हो गये या फिर आप cutting से इसके दूसरे भी plants बना सकते हो और next season तक के लिए ये भी plant आपके पास बचा रहेग कि आपको इन flowering plants में से कौन से plant सबसे ज्यादा पसंद आए तो friends hope you like the video thank you so much